हेलो काईज, वेलकम टू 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 टेकिया सुर यूडिव चनल और गाईज, फाइनली दो महीना वेट कराने के बाद शौमी ने फाइनली फैला फ्लेश सेल रखा था रेड्मी नोट 9 प्रो मैक्स का और वो सेल आके जा चुका है, आप में से बहुत सारे लोगों के मेरे प्रिवेस वीडियो में कमेंड आये थे कभी हम कोई डिवाइस नहीं मिला, क्या करना पड़ेगा, कहां से पर्चेस करें और बहुत सारे नेगिटिव कमेंड मुझे यहां पर आये थे तो आज की स्वीडियो में मैं Redmi Note 9 Pro Max के रिगार्डिंग आप लोगों के साथ में कुछ बात करने वाला हूँ और आपके साथ में जो अपने honest opinions शेयर करने वाला हूँ रिगार्डिंग Xiaomi and Redmi Note 9 Pro Max तो यसी बात किरें एक वीडियो को लाइक की वीडियो का लेक्पी लेक अरगे रकते ह हम 2000 लेक्स का एक होप क्या वरॉप कर दोगे एक चलि वीडियो स्टार्ट करते हैं तो फैंस वीडियो शा SIMP आँग करने बाता करने सिब आपको पता दूँ उसका लिंक मैंने नीचे डिस्किप्शन में पिन कमेंड में दे दिया और ज़रू से जाके वो चेक आउट कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं यहाँ पर Redmi Note 9 Pro Max की बाद देखो 12 March को यहाँ पर यह डिवाइस जो है शामी ने यहाँ पर लॉंच कर दिया था इंडिया में Note 9 Pro, Note 9 Pro Max दोनों डिवाइस जो है साथी में लॉंच हुए थे अब lockdown के कारण भी यहाँ बहुत ज़ादा डिले हो गया था Max की सेल को और lockdown से पहले भी एक सेल रख सकते थे दो सेल रख सकते थे लेकिन सेल नहीं रखे थे lockdown जाने के बाद भी Note 9 Pro का आपको सेल देखने को मिल रहा था लेकिन Max का नहीं मिल रहा था अब फाइनली 12 में को पहला फ्लेश सेल था और फ्लेश सेल की अगर मैं कहानी बता हूँ तो बहुत सारे कमेंट्स आये स्क्रीन शॉट्स आये और वो लोग डारेक्ली बोल रहे हैं कि कुछ ही सेकेंड्स का यहाँ पर सेल था अब मैं मेरी बात करूँ तो मुझे यहाँ पर हेलेश और मैं फोन पस्टिश नहीं कर पाए लेकिन जो लोग यहां पर ग्रीण जोन में है औरेड जोन में उनको यहां पर बाय नॉग का पॉप्शन आया एड़ टो का उप्शन आया लेकिन उन्हों का कहना यह है कि कुछ рахण और फॉटश हो गया ठीग वालों से request है कि भाई ऐसा flash sale क्यों लाते हो जो कि customer को यहाँ पर इतनी मगज मारी करना पड़े दो-दो महीना wait कराने के बाद भी बहुत सारे लोगों को 90% लोगों को smartphone नहीं मिला और उससे भी बड़ी बात बहुत सारे लोगों का ये भी comment है कि भाई जो sale में मैंने में को screenshot वग रहा है आप जैसे की देख सकते हो सिर्व आपको एक ही variant देखने को मिल रहा है 6GB 128GB उसमें भी सिर्व आपको white color मिल रहा है black color मिल रहा है और जो सबसे favorite color है बहुत सारे लोगों का blue green type का वो available नहीं था 664 भी available नहीं था 8128 भी available नहीं था तो ये कैसा है मतलब लोग दो-दो मैना wait करें आपके smartphone पर चेस करने का flash sale का भी labeling यहाँ पर line लगी भी है और line में लगने के बाद उनको पता चलता है कि भाई उनको जो variant चाहता है उनको जो color चाहता वो available ही नहीं है तो इतने time से क्या करो Xiaomi वालो तो Xiaomi से यही request है कि आप इंडिया के number one smartphone brand हो तो number one smartphone brand का का काम क्या होता है कि उसके customer को अच्छी तरीके से देखा जाता है अच्छे से यहाँ पर service दी जाती है अच्छे से smartphone दिये जाता है जो उसको पसंद है वो बंदा जो hard and money अपना आपको दे रहे है सिर्व आपके me.com और आपका amazon से purchase कर रहे है तो बिलकुल भी सही बात नहीं है कि मतलब आप ऐसा कर रहे हो कि color भी नहीं दे रहे हो as well as storage variant बेबी यहाँ पर काट रहे हो तो बिलकुल भी मुझे यह चीज अच्छी नहीं लगी है और Xiaomi ऐसा कोई नया brand नहीं है कि चलो बार-बार आ रहे है पैकेजिंग भी बार-बार हो रही है सारे colors available है सारे variants अवेलेबल है लेकिन Max जब Max की बात आती है तो sales भी नहीं दिक रहे है variants भी नहीं दिक रहे है तो यह चीज मुझे परसली अच्छी नहीं लगता है और अगर आपको सारी चीजों नहीं हो पारी है slow पा रहे हैं यह नहीं available करा पा रहे हो तो note 9 pro का भी मत करा हो note 9 pro बराबर से भी करा है max को यहाँ पर लटका के रखे हो तो यह चीज मुझे personally अच्छी नहीं लगी है और Xiaomi को इंडिया में आके 6 साल हो चुके 2014 के end July के असपास कुछ आये थे अब 2020 हो चुका है इंडिया के number one smartphone selling brand है तो ऐसी चीज है यहाँ पर मुझे personally अच्छी नहीं लगती है और flash sale का मतलब क्या है यार मतलब 6 साल पुराने brand हो चुके हो और लोगों आप पर ट्रस करते है कि हाँ आप Xiaomi number one है चलो Xiaomi का MI का Redmi का phone चीए त अच्छे stock में याँ पर provide करा हो और जो सारे variants जो है और सारे color जो अविलेबल करा हो और अगर नहीं करा पा रहा हो तो यहाँ पर Twitter पर या कोई site पर अपनी जाके बता दो कि यह जार यह sale में यह दिन में जो है यह color अविलेबल है यह variants अविलेबल है मतलब आप सीधा बोलतो यहाँ पर Xiaomi जे regarding और आप बोल सकते हो Redmi Note 9 Pro Max के fake sale के regarding आप इसे बोल सकते हो तो guys यह थे मेरा honest opinion बा क्या मुझे कमें जेक्शन ने बताना आप मैंसे कितने लोग यहाँ पर Redmi Note 9 Pro Max को purchase करने गया थे कितने लोगों को मिला कितने लोगों को नहीं मिला और आपके साथ भी यहाँ पर क्या colors, variants वगरा कि यहाँ पर सारी चीज़े होई थी मुझे बताना नीचे comments में और क्या आप इन future Redmi Note 9 Pro Max को purchase करने वाले हो यह नहीं करने वाले हो वो भी बताना नीचे मुझे comments में सब्सक्राइब करें किसी वीडियो में चब तक के लिए Thank You